हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का nav bharti परिवार में स्वागत है। हमारे इस पेपर environmental education में आज हम पढ़ेंगे पारिस्थितिकी तंत्र का अर्थ व उसके घटक कौन-कौन से हैं। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको बताया कि पर्यावरण किसे कहते हैं, पर्यावरण के विभिन्न प्रकार कौन-कौन से हैं, पर्यावरण किन-किन कारकों से प्रभावित होता है, पारिस्थितिकी क्या होती है और पारिस्थितिकी के विभिन्न प्रकार और उसको प्रभावित करने वाले विभिन्न कारक कौन-कौन से हैं। साथ ही मैंने आपको बताया कि विभिन्न प्रकार की बायोटिक इंटरेक्शन यानी जैविक अन्योन्य क्रियाएं किस प्रकार से हमारी पारिस्थितिकी के अंतर्गत संभव होती है। जानते हैं Ecosystem होता क्या है, what is an ecosystem, पारिस्थितिकी तंत्र किसे कहते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको पारिस्थितिकी और पारिस्थितिकी तंत्र के अर्थ अंतर को है समझना पड़ेगा। पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी के अंतर्गत हम जैविक और अजैविक घटक के बीच के अंतर संबंधों का अध्ययन करते हैं, जबकि Ecosystem क्या होता है वो हम इस वीडियो में जानेंगे। पारिस्थितिकी तंत्र का अर्थ, मीनिंग ऑफ Ecosystem. शब्द Ecosystem दो शब्दों इको प्लस सिस्टम से मिलकर बना है। इको शब्द ग्रीक भाषा के ओइकोस का आ, से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है एक घर, और सिस्टम जिसका अर्थ होता है एक व्यवस्था या अंतर संबंध या अंतर निर्भरता। यह एक व्यवस्था है जो छोटी बड़ी इकाइयों में विभिन्न विभक्त विभिन्न स्थानों में विभिन्न स्वरूपों में विकसित पाई जाती है। अर्थात वह तंत्र जो दो प्रकार के घटक जैविक और अजैविक से मिलकर बना होता है, उस तंत्र को हम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का जो प्रयोग है वो 1935 1935 में टेंसले ने किया था और इन्होंने भी बताया था कि पारिस्थितिकी तंत्र वातावरण के सभी जैविक और अजैविक कारकों के मध्य एक संतुलन के फलस्वरूप बनी हुई एक व्यवस्था है, एक पद्धति है। पारिस्थितिकी तंत्र की विभिन्न परिभाषाएं हैं, इनमें से कुछ इस प्रकार है। पहली है लिंडमैन के अनुसार किसी भी आकार की किसी भी क्षेत्रीय इकाई में भौतिक जैविक क्रियाओं द्वारा निर्मित व्यवस्था पारिस्थितिकी तंत्र कहलाती है। ऑडेम के अनुसार पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकी की एक आधारभूत इकाई है। मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ कि इकोलॉजी की एक फंक्शनल और बेसिक यूनिट है Ecosystem, जिसमें जैविक और अजैविक पर्यावरण परस्पर प्रभाव डालते हुए पारस्परिक अनुक्रियाओं से ऊर्जा और रासायनिक पदार्थों के संचार से पारिस्थितिकी तंत्र की कार्यात्मक गतिशीलता को बनाए रखते हैं। ऑडम ने भी बताया कि किस प्रकार से लिविंग और नॉन लिविंग जो थिंग्स हैं उनके बीच में किस प्रकार से इंटरेक्शन होता है और उस इंटरेक्शन का मुख्य कारण क्या होती है, ऊर्जा होती है, जिसके कारण उसमें गतिशीलता बनी रहती है। थिनमैन के अनुसार वह इकाई जिसमें सभी जैविक तत्व पाए जाते हैं, अर्थात एक विभिन्न एक विशिष्ट क्षेत्र के सामुदायिक जीव परस्पर अंतःक्रिया करते हैं, अपने भौतिक वातावरण से भी अंतःक्रिया करते हैं और ऊर्जा का प्रवाह जिनके अंदर निरंतर चलता रहता है, यानी ऊर्जा के आदान प्रदान के फलस्वरूप वह अपनी विभिन्न क्रियाओं को या विभिन्न इंटरेक्शन को संपन्न करते हैं, तो उसे हम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं।
इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र जीवों के अस्तित्व के लिए जैविक और अजैविक घटकों का एक मिश्रण है, यानी उनके बीच में होने वाली एक क्रियात्मक संबंध है। एक ये पृथ्वी एक विशाल पारिस्थितिकी तंत्र की तरह है, जिसके अंदर भौतिक तत्व और जैविक तत्व निरंतर क्रियाएँ प्रतिक्रियाएँ करते रहते हैं और जिनके परिणाम स्वरूप क्रियात्मक और संरचनात्मक परिवर्तन होते रहते हैं। अगर हम कहना चाहें कि पारिस्थितिकी तंत्र है तो पर्यावरण की विभिन्न क्रियाएँ जिनमें कि जीव, जैविक और अजैविक घटक परस्पर एक दूसरे से इंटरेक्ट करते हैं, एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, वह एक दूसरे से प्रभावित होते हैं, उसे हम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। What is an ecosystem? An ecosystem is an area where organisms interact with one another as well as with the non-living parts of the environment. An ecosystem can be huge, such as a large forest or lake, or it can be small, such as puddle of water or a rotting log. पारिस्थितिकी तंत्र की कुछ विशेषताएँ हैं। फर्स्ट, पारिस्थितिकी तंत्र एक कार्यशील क्षेत्रीय इकाई होती है जो क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारियों एवं उसके भौतिक पर्यावरण के सकल योग का प्रतिनिधित्व करता है। यानी अगर हम बात करते हैं Ecosystem की, तो वह क्रियात्मक इकाई है जहाँ पर कि किसी विशेष एरिया के अंदर जो भी जीव रहते हैं और उनका जो भौतिक वातावरण है वो किस प्रकार से एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, उसके कुल योग का जो प्रतिनिधित्व करता है वो वहाँ का पारिस्थितिकी तंत्र कहलाता है। इसकी संरचना तीन मूलभूत संघटकों से होती है। पहली है ऊर्जा, दूसरा है जैविक घटक और दूसरा तीसरा है अजैविक घटक। यानी अगर हम बात करते हैं जैविक और अजैविक घटक की, तो उनके बीच में जो आदान प्रदान होता है वो ऊर्जा के माध्यम से या विभिन्न पदार्थों के माध्यम से आदान प्रदान करके वह आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं। फिर है पारिस्थितिकी तंत्र जीव मंडल में एक सुनिश्चित क्षेत्र धारण करता है। यानी अगर हम बात करते हैं Ecosystem की, तो हर एक प्रत्येक क्षेत्र का एक अलग-अलग पारिस्थितिकी तंत्र होता है। पारिस्थितिकी तंत्र एक खुला तंत्र है जिसमें ऊर्जा तथा पदार्थों का सतत निवेश तथा उसमें बहिर्गमन होता रहता है। यानी ऊर्जा उसके अंदर आती रहती है और एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर पर ट्रांसफर भी होती रहती है। जब तक पारिस्थितिकी तंत्र के एक या अधिक नियंत्रक कारकों में अव्यवस्था नहीं होती है, पारिस्थितिकी तंत्र अपेक्षाकृत स्थिर समस्थित में होता है। यानी Ecosystem के अंदर जब तक कोई बाह्य कारक इस प्रकार से क्रिया ना कर दे कि वो पूरा पारिस्थितिकी तंत्र ही असंतुलित हो जाए या अव्यवस्थित हो जाए, तो पारिस्थितिकी तंत्र में खुद में ऐसी क्षमता होती है कि वह अपने आप को स्थिर बनाए रखता है या एक बैलेंस फॉर्मेशन में रखता है।
पारिस्थितिकी तंत्र के घटक। पारिस्थितिकी तंत्र के प्रमुख रूप से दो घटक होते हैं। शुरू से ही हम बात करते आ रहे हैं, जैविक घटक और अजैविक घटक। जैविक घटक जिनमें कि जीवन संभव है या जिनके अंदर जीवन होता है, वह सभी चीजें जैविक घटक के अंतर्गत आती है जिनमें जीवन होता है। बात करें तो प्लांट्स और एनिमल्स सब जैविक घटक के भाग हैं। अजैविक घटक जिनमें कि जीवन नहीं है, नॉन लिविंग थिंग्स जिनमें कि जीवन नहीं है, जैसे कि ताप, जल, वायु, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ सब अजैविक घटक के अंतर्गत आते हैं। जैविक घटक को फिर तीन भागों में बांटा गया है, उत्पादक प्रोड्यूसर, उपभोक्ता कंज्यूमर और अपघटक डिकम्पोजर। उत्पादक यानी जो इस प्रकृति में, जो इस पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत ऊर्जा का उत्पादन करते हैं, अपना भोजन खुद बनाते हैं। और हम सभी को पता है कि प्लांट्स मेन प्रोड्यूसर के रूप में कार्य करते हैं क्योंकि वह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। उपभोक्ता, उपभोक्ता वो जो उत्पादक पर निर्भर रहते हैं, यानी अपने भोजन के लिए वह उत्पादक से अपना भोजन और ऊर्जा प्राप्त करते हैं, उत्पादक पर निर्भर रहते हैं। और लास्ट में है डिकम्पोजर्स, अपघटक। नाम से समझ में आ रहा है, अपघटक मतलब किसी चीज़ को तोड़ने वाले, यानी जो भी जीव हैं वो उनकी जब मृत्यु हो जाती है तो उन पर ये अपघटक क्रिया करके उनके जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल कार्बनिक पदार्थों में बदलकर पुनः वातावरण में मिला देते हैं। अजैविक घटक, अजैविक घटक के अंतर्गत आते हैं भौतिक कारक, अकार्बनिक कारक और कार्बनिक कारक। भौतिक कारक, भौतिक कारक में हम लेंगे तापमान, मॉइस्चर, सनलाइट, वायुमंडलीय दाब, स्थलाकृति यानी टोपोलॉजिकल जो भी कंडीशन है हमारी अर्थ की। उसके बाद है जल, वायुमंडलीय गैसें, मिट्टी, खनिज, चट्टान। और कार्बनिक कारकों में आते हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट्स। जैविक घटक, जैविक घटक में सबसे पहले आते हैं उत्पादक, जिन्हें कि हम स्वपोषित घटक भी कहते हैं। वह सभी जीव इसे बनाते हैं जो साधारण अकार्बनिक पदार्थों को प्राप्त कर जटिल पदार्थों का संश्लेषण कर लेते हैं, अर्थात अपने पोषण के लिए स्वयं भोजन का निर्माण अकार्बनिक पदार्थों से करते हैं। जैसे कि हम देख रहे हैं यहाँ डायग्राम में दिखाया गया है कि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जो हरे पादप हैं वह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं और अकार्बनिक पदार्थों, जल और कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करके अपने भोजन का निर्माण करते हैं। तो इन घटकों को, को हम क्या कहते हैं, उत्पादक कहते हैं, क्योंकि ये अपने भोजन का निर्माण स्वयं करते हैं। उत्पादक, इसमें जो स्वयं अपना भोजन बनाते हैं जैसे कि हरे पादक, वह प्राथमिक उत्पादक होते हैं। और जो जीव इन पर निर्भर रहते हैं या जो मनुष्य, इन्हें गौण उत्पादक कहते हैं, क्योंकि वह पौधों से भोजन लेकर अपने लिए प्रोटीन, वसा और फैट इत्यादि का निर्माण करते हैं।
उपभोक्ता उपभोक्ता की कैटेगरी को भी हमने तीन भागों में बांटा है। पहला है प्राथमिक उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता यानी प्राइमरी कंज्यूमर वो होते हैं जो शाकाहारी होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं, जो पेड़ पौधों की हरी पत्तियों से अपना भोजन बनाते हैं, यानी वह जीव जंतु जो पेड़ पौधों पर निर्भर रहते हैं और उन्हीं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, उन्हीं से अपनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं, उन्हें हम प्राइमरी कंज्यूमर कहते हैं। इसके अंदर डिफरेंट जो हर्बीवोरस एनिमल्स हैं वो आएँगे, जैसे कि गाय है, बकरी है, कुछ मनुष्य भी शाकाहारी होते हैं। दूसरा है सेकेंडरी कंज्यूमर्स, जो शाकाहारी जंतुओं यानी प्राथमिक उपभोक्ताओं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, यानी जो अपने भोजन के लिए प्राथमिक उपभोक्ता पर निर्भर रहते हैं। ऑब्वियस है इनके अंदर सब कार्निवोरस यानी मांसाहारी आएँगे, क्योंकि वह प्राइमरी कंज्यूमर्स से अपना भोजन ले रहे हैं, जैसे कि शेर, चीता, मेंढक, मनुष्य इत्यादि। नेक्स्ट है तृतीयक उपभोक्ता यानी टर्शरी कंज्यूमर। टर्शरी कंज्यूमर इस श्रेणी में वह आते हैं जो मांसाहारी को खा जाते हैं। तो मांसाहारी को खा जाते हैं, कई बार हमारे दिमाग में आता है कि मांसाहारी को तो सिर्फ शेर, चीता या लोमड़ी ये सब खाते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इस चीज़ को इस तरीके से समझेंगे कि जैसे सांप है वो किसको खा रहा है, मेंढक को, लेकिन सांप को भी कौन खा जाता है, मोर। तो यहाँ पर टर्शरी कंज्यूमर के रूप में कौन निकल कर आया, मोर, क्योंकि उसने किसको खाया, सांप को, और सांप ने किसको खाया, मेंढक को। तो इस प्रकार से, और मनुष्य की बात करें तो मनुष्य प्राथमिक और द्वितीयक और तृतीयक सभी कंज्यूमर्स के अंतर्गत आएगा, क्योंकि वो शाकाहारी भी है, वो मांसाहारी भी है और वो तृतीयक उपभोक्ता के अंतर्गत भी आता है। इस प्रकार से इन्हें हम टॉप कंज्यूमर्स भी कह सकते हैं मांसाहारी को, क्योंकि वह जीव जो मांसाहारी शाकाहारी को खाते हैं और फिर उसके बाद प्राथमिक और द्वितीयक उपभोक्ताओं पर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, तो वह टॉप कंज्यूमर की कैटेगरी में भी आते हैं। फॉर एग्जाम्पल शेर यानी लॉयन, और मनुष्य को हम सर्वाहारी कह सकते हैं क्योंकि वो शाकाहारी भी है और मांसाहारी भी है। नेक्स्ट है अपघटक डिकम्पोजर्स। विभिन्न सूक्ष्म जीव, जीवाणु, कवक आदि मृत तथा जीवित जीव द्रव्य के जटिल पदार्थों का अपघटन करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं। यानी ये जो मर उपभोक्ता जिनकी की डेथ हो गई है, जो मर गए हैं, उन पर ये आक्रमण करते हैं, अटैक करते हैं और उनके जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में अपघटित करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं और मृत जीवों के कार्बनिक पदार्थों को सड़ा गलाकर पुनः अकार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित कर देते हैं और स्वयं भी उससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं। इस कारण से इन्हें हम अपघटक या डिकम्पोजर्स कहते हैं। इस प्रकार सूक्ष्म उपभोक्ता किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में जैविक प्रकृति के क्रियात्मक साम्राज्य होते हैं। यानी बात करें डिकम्पोजर्स की तो ये एक विशेष रूप से अपना एक महत्व रखते हैं, क्योंकि ये जब अपघटक है जो कंज्यूमर्स को अटैक करके उनके जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में बदलकर पुनः वायुमंडल में मिलाने का कार्य करते हैं।
नेक्स्ट है अजैविक घटक। अजैविक घटक के अंतर्गत जलवायु, कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होते हैं जो पारिस्थितिकी तंत्र की रचना के लिए महत्वपूर्ण होते हैं। जलवायु तत्वों में सूर्य का प्रकाश, तापक्रम, वर्षा इत्यादि आते हैं। कार्बनिक पदार्थों के अंतर्गत प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा आदि आते हैं जो पर्यावरणीय तत्वों के रूप में विद्यमान रहते हैं। यह अकार्बनिक पदार्थ चक्रण के द्वारा विभिन्न जैविक घटकों में प्रवेश करते हैं और कार्बनिक पदार्थों में बदल जाते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र की जलवायु निर्धारण करने में ताप, सूर्य का प्रकाश, तीव्रता इत्यादि को भी मेंटेन करने के लिए कार्बनिक पदार्थ उपयोगी होते हैं। फिर है अकार्बनिक पदार्थ। अकार्बनिक पदार्थ के अंतर्गत carbon, hydrogen, nitrogen, sulphur, phosphorus आदि यौगिक आते हैं, जो कि विभिन्न चक्रीय अवस्थाओं, जो हम बात करें जियोकेमिकल साइकिल की, तो उनके द्वारा जैसे कि कार्बन चक्र है, हाइड्रोजन चक्र है, नाइट्रोजन चक्र है, इनके द्वारा वातावरण में उपस्थित रहते हैं और पारिस्थितिकी तंत्र में सदैव अपना योगदान बनाए रखते हैं। नेक्स्ट है क्रियाशीलता के आधार पर पारिस्थितिकी तंत्र कितने प्रकार के होते हैं। पहला है सेल्फ सफिशिएंट Ecosystem, यानी स्वयं समर्थ पारिस्थितिकी तंत्र। नाम से समझ में आ रहा है कि खुद ही अपने आप को नियंत्रित करने में समर्थ है। पारिस्थितिकी तंत्र में यदि कोई परिवर्तन आ जाता है तो उस तंत्र के अन्य घटक स्वयं स्थिति को नियंत्रित में नियंत्रण में कर लेते हैं। यानी इसके अंदर अगर इकोलॉ Ecosystem में किसी प्रकार का कोई छोटा मोटा इम्बैलेंस होता है तो उसके जैविक या अजैविक घटक खुद ही उस पूरी स्थिति को नियंत्रित कर लेते हैं, इसीलिए इसे हम सेल्फ सफिशिएंट Ecosystem कहते हैं। नेक्स्ट है इनकम्प्लीट Ecosystem. इनकम्प्लीट यानी किसी न किसी चीज़ की कमी होना। तो सभी पारिस्थितिकी तंत्र में ये घटक जो है उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक और अजैविक घटक होते हैं। यदि इनमें से कोई भी एक घटक कम है, यानी किसी भी एक की कमी आ गई है, चाहे उत्पादक की, उपभोक्ता की, या अपघटक की या अजैविक कारक की, तो इस प्रकार के Ecosystem को हम इनकम्प्लीट Ecosystem कहते हैं। थर्ड है विकृत पारिस्थितिकी तंत्र, डिग्रेडेड Ecosystem. वह पारिस्थितिकी तंत्र जिसमें उत्पादक एवं उपभोक्ता के सामान्य अनुपात में कमी या वृद्धि हो जाती है और जिससे पारिस्थितिकी तंत्र पूरी तरह से विकृत हो जाता है, तो उसे हम विकृत पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। यानी इसमें जो बैलेंस है प्रोड्यूसर और कंज्यूमर्स का, वो क्या होता है, या तो बढ़ जाता है, मतलब बैलेंस बिगड़ जाता है, उसका अनुपात बिगड़ जाता है, यानी या तो उत्पादक कम है और उसको कंज्यूम करने वाले ज़्यादा हैं, तो इस प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्र को हम विकृत पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। और लास्ट है अनियंत्रित पारिस्थितिकी तंत्र, अनकंट्रोल्ड Ecosystem. समझ में नाम से आ गया होगा कि जिस पर नियंत्रण करना मुश्किल है, जो नियंत्रण के बाहर है। ये पारिस्थितिकी तंत्र जिसमें मनुष्य के द्वारा विभिन्न क्रियाकलाप कर पारिस्थितिकी तंत्र को असंतुलित कर दिया जाता है, तो उसे हम अनियंत्रित पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। यानी इसके अंतर्गत मनुष्य की विभिन्न क्रियाकलाप या विभिन्न प्रकार के किसी भी प्रौद्योगिकी या प्रदूषण या विभिन्न ऐसे कारक हो सकते हैं मनुष्य के द्वारा निर्मित, जो कि उस क्षेत्र विशेष के पारिस्थितिकी तंत्र को बिल्कुल असंतुलित कर देते हैं और जिसे वापस स्टेबल करना या जिसे वापस नियंत्रण में लाना मुश्किल कार्य हो जाता है। तो इस प्रकार का जो Ecosystem है वह अनियंत्रित पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आता है। Thanks for watching. Please like and subscribe.